हेलो अब्रीवन वेल्कम टूवर येट्यूब चेटल जेकल लेटस्ट इंफो तो आज के इस वीडियो में एक बार फिर से हम जेकेस्स भी वील्डुब्लु के जो क्लासे स्टार्ट कर चुके थे थे कंटिन्यू करने वाले हैं कल यह परसु जो हमने टॉपिक कंप्लीट कर रहा था वो तो स्पेस ओरिंडेशन वालस को साइकेंड पार्ट आपके सामने आ गया था आज हम इसी तरीके से एक रिलेल्डी टॉपिक आपके सामने लेकर आ रहे हैं जिसका नाम है स्पेस विजुलाइशेशन तो बार बर में स स्पेस विजुलाइशन बोलने के बजाए मैं एस वी बोलूँगा आप समझना में किस टॉपिक की बात करता रहा हूं तो यह टॉपिक जो यह दो पार्ट में कवर करेंगे अच्छे से कवर करना है आज पहले पार्ट में हम कुछ बेसिक समझ लेंगे साथ ही साथ कुछ ए वीडियो रहने वाली है वहाँ पी इन एक्जेंपल्स को और एक्स्टा आपको समझ लेकर आँगा और अच्छे लावदर के कोश्म से लेकर आँगा और जो कैटिकरी में बचते होगे वह भी कवर कर लेंगे तो पार्ट वन आपके लिए मोस्ट मोस्ट इंपार्ट रहने वाला है अगरे इस टॉप्ट को कवर करना चाहते हो और इस टॉप्टिक है ज़्दा टेंशनले कोई बात नहीं बस समझना होगा स्पेस विजुलाइज़ेशन जिनले की एस्वी में होगा क्या अपको 3D फिगर दी जाएगी उसके उसको आपको देखना है समझना है और आ आवाज नहीं आने के वज़ा से यह वीडियो दुबारा में शूट कर रहा हूं तो क्यूब अगर मेरे पास अभी है नहीं है तो मैं काम कर सकता हूं मैं इसको क्यूब मानके चल लेता हूं यह मेरे पास है क्यूब है ठीक है आपको बताए क्यूब के six face होते हैं जैसे एक face उपर की तरफ है एक face नीचे की तरफ दो face होगे एक उस तरफ एक मेरी तरफ चार लेफ्ट राइड तो छे फेस होगे ना अब डाउन लेफ्ट राइड ये आगे बीचे वाजा छे फेस होगे इसके हमें इनी face से काम लेना है अब example लेकर चलते basic concept समझाता जाओंगा कुछ इस बातों पर आपको ध्यान भी देना होगा यहां पर सामने में इने mirror भी लगाया हो ताकि मुझे पत्र लग जाए बाइक बंद हो गया है इसलिए बार यहां पर यहां पर क्या मान के चलो मैं एक folded cube है इसको open करने कर ट्राइड करता हूं जैसे में इसका एक face है यह मैंने एक बात देखोंगे जो ऊपर वाला face है और वो नीचे वाला face है यह आपस में जुड़ेंगे नहीं एक दुसरे के बिलकुल साथ नहीं आएंगे क्यों कि इनके बीच में यह बीच में यह आ जाएगा या फिर इस साइड़ा पोशन आ जाएगा यह या फिर कोई पोई हो गया मैं को क्या कहा रहा हूं क्यों किसमें क्या होगा जब भी आप इस क्योब को ऊपन करोगे जो अपोजिट वले face होंगे वो कभी एक साथ नहीं आएंगे वह अलग रहने वाले सिर्फ इतना important concept आपको समझा रहा हूं यह समझ गयो तो पूरा chapter आपका समझ आ जाएगा अब आगे चलते हैं एक्जेंबल देखते हैं समझ आता जाएगा सब कुछ ठीक है मान के चलो मेरे पास है कि क्यूब है इसको open करके रख दिया हूँ अब यहां पर numbering करेगे 123456 सबी faces को open करके रख दिया हूँ है मैंने आपको भी क्या बताया opposite face कभी भी साथ में नहीं आएंगे तो opposite face पहचानना कैसे है कि opposite कौन से कौन से हैं उसका भी simple सा तरीका है जैसे example लेके चलते आपको पता करना है कि two का opposite कौन सा है तो two का opposite पता है कौन सा हो जाएगा two के बाद एक box छोड़ दो जो उसके बाद box हो जाएगा मतलब एक space छोड़ दो जो next box होगा वो opposite हो जाएगा इसका मतलब मुझे समझ आया कि two का opposite क्या हो जाएगा two का opposite four हो जाएगा उसी तरीके से अगर मैं three की बात करूँगा three का opposite क्या हो जाएगा three का opposite इस box को छोड़ दो एक box छोड़के five आ रहा है 3 का opposite क्या हो जाएगा 5 आजाएगा उसी तरीके से बच गया 1 और बच गया 6 ये भी opposite हो जाएगे तो इस तरीके से एक cube जिसको unfold करके रखा गया है आप पहचान सकते हो कि उसमें opposite वाले face कौन से रहने वाल है ये concept समझ आगया तो एक तरह की questions उपके पूछ जाते हैं वो हम cover कर लेते हैं इसी example के साथ ये एक example आपको समझ आगी ना दो बाते याद रिखने हैं पहले कि opposite face कैसे पहचाना है वो आपको समझ आगया वेरी गूड दूसरी बात आपको समझ आगी कि opposite face कभी भी साथ में नहीं आएंगी ये दो बाते समय जा गई अब देखो questions कैसे होते हैं ये रहा आपके सामने screen में question अब आपको समझा रहो इस तरह के और भी questions आपके सामने आएंगे आज की वीडियो में आएंगे कल की वीडियो में भी आएंगे बट पहला में समझा दो बाकि आपने खुदी भी ट्राइब मैं आपको करवाँगे करवाँगा बट आपने खुदी भी ट्राइब करने है जिसे देखो यहां पर क्या क्यों को open करके रख दिया हुआ है 1,2,3,4,5,6 6 face आपके सामने open करके रख दिये हैं यह कहानि आपको समझा गए इसमें किसी तरह की difficulty आपको नहीं आ रही है question दो तरीके से बनते हैं पहला question जो मैं आपको करवा रहा हूँ दूसरे question भी same तरीके से करना है जिसे यह question क्या पूछा गया है question लिखा नहीं उनमें आपको बता रहा हूँ इस question में पूछा गया था यह जो cube है जिसे unfold गर करके रखा गया है इसको दूबारा से आप fold करते हो जिसे cube हो दूबारा से वैसा बनाते हो तो बताओ इनमें से कौन सा option possible नहीं है यादि कि इनमें से कौन सा option नहीं बनेगा आपको वो बताना है पूछन समझ आया क्या एक बार फिर से repeat कर रहो कहा गया है आपको यह जो cube आपको दिखाया गया है unfold करके इसे दुबारा से पैक करोगे दुबारा से fold करतोगे तो इनमें से कौन सा option जो है वो नहीं बन सकता है जो नहीं बन सकता है वो आपको बताना है तो हम समझना स्टार्ट करते है देखो सबसे पहला इस तरह क्योशन इनको बलते है open dice इनको बलते है open cube, open dice दुसरे close मैं आपको समझाओगा दो category open dice पहले हम open dice ले concept लेके चल रहे हैं यहाँ पर देखो क्या रहने वाला है opposite की मैंने बात के थी मुझे बताओ इसका opposite क्या हो जाएगा मैंने आपको कहा एक box चोड़के आगे की तरफ बढ़ना है एक box चोड़ दिया आगे की तरफ बढ़ना है मैं इस image को erase कर दूँ क्या ताकि हमें space मिल सके और हम और अच्छे से cover कर सके इसको मैं ever erase कर लेता हूँ और मैं देखता हूँ कि आप माइक चल भी रही है क्या हाँ बिल्कुल चल रही है अब यहां पर मैं इसको बढ़ना start कर दूँ और माइक होगर मैं तोड़ा सीधा करूँ बंद बगार ना हो जाए तो अगर मैं इसको erase कर दूँ तो मैं लिखता हूँ कि किसका opposite क्या है ताकि मेरे लिए आसान हो जाए और आपके लिए भी आसान हो जाए पहली बार तो हम इसको कर रहे हैं इस तरीके से इसके बाद आपको इस तरीके से हो जाना चाहिए कि आपको लिखना ही नहीं पड़ाए आप अराम से कुछ इन कवर कर लो इसका opposite क्या है circle तो मैंने लिखते जो ये 5 dot आ रहे थे इसका opposite है circle आगे चलते हैं तो single dot है इसका opposite क्या हो जाएगा इसका opposite ये वाला हो जाएगा क्योंकि एक box छोड़के आगे बढ़ना है निकि single dot का opposite है ये triangle और बचके ये दोनों ये भी opposite हो जाएगे मतबिस multiple का opposite है प्लस तो opposite वाला concept तो में यहाँ पर समझ आ ही गया है कि opposite कौन से कौन से ही ये हमारा पास opposite वाले pair आ गए अब हमारा काम क्या है हमें कहा गया है इसको fold करने पर कौन सा cube नहीं बनेगा वो आपको बताना था यहाँ पर देखे अगर इस figure की तरफ ध्यान दिया जाए तो हम यहाँ पर देखते हैं जो 5 dot है और circle है ये तो opposite है ये एक साथ आ ही नहीं सकते लेकिन अगर आप option number A की तरफ देखो गए 5 dot और circle एक साथ आ गए ये figure तो इनके साथ में है ये figure साथ में है ये आपस में साथ में है जो जिस opposite है हो साथ में कैसे आ सकती है possible ही नहीं है तो हमने पहले ही देख लिए था ये opposite वाला pair है ये साथ में नहीं आना चाहिए था यहां में opposite वाला player साथ में आ गया है इसका मतलब यह figure बननी नहीं सकती है यह गलत figure है तो हमें वही तो बताना था कौन सी figure नहीं बनेगी option number A वली figure नहीं बनेगी वो आपके पर एक cancer हो जाएगा बाकि आपको तसलिक करवाने के लिए में बाकी options पर आपको दिखाते तो कैसे में इस cancer यह वाला बता रहा हो अगर हम option number B की तरफ चलते है यहां पर अगर आप देखोगे तो देखो dot है dot कसा ट्राइंगल नहीं आना चाहिए dot कसा के इन ट्राइंगल दिख रहा है नहीं दिख रहा अगर हम बात करेंगे circle की circle के साथ 5 dot नहीं आने चाहिए circle के साथ 5 dot नहीं दिख रहे multi package प्लस नहीं आना चाहिए इसका मतलब इस box में oppositively player तो साथ में नहीं है इसका मतलब यह possible है यह cube बन सकता है हमसे यह पुछ़ए ता कौन सा cube बन सकता है हमसे पुछ़ए तो कौन सा cube नहीं बनेगा तो यह नहीं बन रहा था option नमबर अगर हम c भी try करते हैं तो यहाँ पर देखो triangle है triangle के single dot नहीं आना चाहिए नहीं आया हुआ है circle तो 5 dot नहीं आना चाहिए plus or multiply आना हुजए इसका मतलब यहाँ पर भी opposite pair साथ में नहीं है इसका मतलब क्या हुआ यह वाला cube भी possible है उसी तरीके से यह वाला cube भी possible हो जाएगा तो हमें समझ आया इस question में एक cube जो possible नहीं था हमें वही तो बताना था क्या आपको concept समझ आया comment section में ज़रूर बताना और अगर video अच्छी लग रही है तो video को share ज़रूर कर देना पुरान जितने भी videos है अलग से playlist बनी है jkssbvvldo reasoning के नाम से वाहाँ पर जाके सारे videos को देख सकते हो और आपको बताना चाहूंगा इसका course मारी application पर भी चल रहा है description box में comment section में मिल जाएगा link आपको वाहाँ पर जाके course को join कर सकते हो वाहाँ पर जल्दी cover हो जाएगा वाहाँ पर जल्दी cover हो जाएगा यह portion आपको समझ आगया कैसे cover करना है इसी बर based एक question और बनता है वाहाँ पर आपको same इस तरह से cube दिया होगा आपको बोलेगा बताओ कौन सा cube बन सकता है तो वाहाँ पर क्या होगा तीन cube नहीं बन रहे होगे एक cube बन रहा होगा आपको वो tick कर देंदा इस तरह question और सामने आएगा एक तरह का concept आपको यहाँ पर समझ आ गया होगा हम चलते second तरह के concept के तरफ ताकि आपको easy होते है तुमें इस image को में erase कर सकता हूँ मुझे बता है ताकि हम second question की तरफ बढ़े उमीद कर तो वीडियो अच्छी लग रहे होगे concept आ रहा होगा second part की तरफ चलते हैं यहाँ पर क्या मैं आपको दो तरह के concept बताऊंगा एक होता है मार पर standardized एक होता है ordinary dice ठीक है standardized मतलब जैसे कर हम बात करें standardized में क्या होता है जो opposite pair होते हैं उनका sum 7 होते हैं standardized में क्या होगा opposite pair का sum 7 हो जागा इतनी बात आपको याद रख नहीं है अब कोई भी dice को भी cube के सामने आ जाएगा आप कैसे पहचानोगे कि वो standardized है इतना तो मैंने आपको बता दे कि sum 7 आना चाहिए बटा पहचानोगे कैसे अगर मैं इस dice के example लेकर चलू मैंने कहां opposite का sum 7 आना चाहिए ये वह जो में पस dice है इसमें देखो 4 plus 3 7 ये कि opposite हैं क्या opposite नहीं है ये तो अपने साथ में ही आ रहे है अगर साथ में 7 7 आ रहा है तो वो भाई जनरल डाइस ने standardized नहीं है ये एक ordinary dice है ये कौन सा dice है एक ordinary dice है standardized में क्या होता है opposite का sum 7 आना जिसे मैं यहाँ पे लेचलू 5 plus 1 6 आ रहा है 4 plus 1 5 आ रहा है 5 plus 4 9 आ रहा है मतलब कि यहाँ पे साथ में का sum 7 नहीं आ रहा है इसका मतलब यहाँ पे opposite वालों का sum 7 आ रहा होगा तो ये मेरे पास standardized है इतनी कहानी आपको समझ जाए standardized कैसे पहचानोगे standardized का sum 7 आता है बट opposite का अगर कहीं पर साथ में का sum 7 आ गया था यह पर आपने देखा कि साथ में का sum 7 नहीं है इसका मतलब opposite वालों का sum 7 रहा होगा यह standardized आ गया अब exam में क्या आप से पूछ रहता है बताओ वन का opposite क्या होगा फोर का opposite क्या होगा उसके लिए पहचानना है पहले अगर आपने देख लिए वह standardized है अगर आपने देख लिए वह standardized है इस तरह कुछन आपको सामने आ गया आप आप से पुछे का 2 का opposite क्या हो जाएगा आप बोलोगे 5 इस diagram में 4 का opposite क्या हो जाएगा आप बोलोगे 3 क्योंकि sum 7 बनना चाहिए पुछे का 5 का opposite क्या हो जाएगा आप बोलोगे 2 sum 7 बनना चाहिए समझ आ रहा है तो पहले आप देखोगे वह standardized है और standardized है standardized है तो कहानी नहीं खतम हो जाएगी जो number दिया हुआ है उसमें कुछ ऐसा add गुर्कुल 7 बनना चाहिए लेकिन अगर ordinary dice दियो फिर आपको कैसे cover करना है जैसे मैं कोई example लेकर चलता हूँ इस तरह से 2 cube आपको दियो हुए ठीक है इस तरह से मांगे तो 2 cube आपको दियो Teddy matter figure ठोटी से में बना रहो यहां पर यह a cube आपको दे दिया ठीक है यहां पर पहले नंबर है यहां पर लिखाव है 1 यहां पर लिखाव है 3 यहां पर लिखाव है 5 यहां पर लिखाव है 3 यहां पर लिखाव है 2 अब इस question में आपको बोलता है बताए 2 का opposite क्या हो जाएगा आपको बोलता है यहां पर अच्छा यहां पर तो आप यहां पर देखते हैं यहां पर देखते हैं यहां पर इसका मतलब यह स्टेंडर्डाइस नहीं है अब इसको कैसे कवर करने यहां पर किस सकी कोषण को पर करना है आपसे किसी की अब पूछा गए तो आपने करना क्या है जो कौमन देखने को मिल रहा है वहां से गड़ी की डिरेक्शन में जाना कि क्लॉक वाइस गुमना स्टार्ट कर दो गड़ी के हैंड से ऐसे रोटेट करते ना हमने भी ऐसे रोटेट करना स्टार्ट कर दिया तो पहले नंबर था फाइफ फिर था वन फिर था थ्री हमने वो नंबर से लिखना स इसका एपॉसिट हो जाएगा इसका एपॉसित ने करतें भेना से रहेा। यहां से और पॉसित क्लिए का इस तरीके से फिरति ऐसरी है तो इस तरीके से यह तुर्म का स्पार करet नुद रहेु है। ताकि आपको समझा जाए उच्छ तरीका सी बिट आज का पहला है कोशिन आपके समय स्क्रीन में चल रहा है कोशिन में कहा गया है which of the following cube in the answer figure कौन सा cube answer figure में ऐसा है cannot be made जो नहीं बन सकता based on the unfolded cube तो पहले example हमने करे थी options में से कौन सा cube ऐसा है जो नहीं बन सकता है unfolded cube को ध्यान पर रखते हुए कौन सा cube नहीं बन सकता है आपको वो बताना था तो बहुत देख लेते हैं मियांबर पहले opposite concept आपको देखना पड़ेगा अगर आप ध्यान से देखोगे जो पहली figure आपको दीगे circle आपको दिया गया है आप मुझे बताएगे circle का opposite क्या हो जाएगा circle का opposite जो एक box ठोड़ का आपको यह दिख रहा है circle का opposite यह हो जाएगा दूसरी तरफ अगर हम इस cross का opposite बोलेंगे तो वो क्या हो जाएगा जो 5 dot आपको देखने को मिल रहे हैं जाएगा और बच गया hash और यहांवे बच गया इस तरह वले डबा इसका opposite यह हो जाएगा तो इतना आपको समय जाएगा opposite प्यर क्या है आप से पूछा कि कौन सा नहीं बन सकता अगरम option नमबर एक ही बात करें वहाँ पर आपको इस तरह का star देखने को मिल रहे है star के साथ पांच डॉठ है नहीं ही आपको यह वले ड़ेगराम देखने को मिल रहे है इसके साथ क्या hash है नहीं है इसका मतलब जो option नमबर एक ही फिगर है वहाँ पर opposite साथ में नहीं है वह figure बन सकती है option नमबर एक ही बन सकती है क्योब एक ही नहीं मिल रही है इसका मतलब option number B में क्या करा गया है opposites को एक साथ रखा गया है जब कि opposite तो एक साथ आते ही नहीं है इसका मतलब option number B वाली figure नहीं बन सकती है आपको वही तो बताना था तो option number B आपको correct answer हो जाएगा आगर चले next question की तरफ next question पे आपको साथ स्क्रीन में है उसे भी देखो कैसे cover करना है same question है कहा गया कि कौन सा cube नहीं बन सकता है आपको वह बताना था अगर हम opposite डूना start करें आप देख रहे होगे यहां पर अगर हम opposite डूना start कर देंगे तो आपने अपने पे भी आपको समझ आ रहा हुआ है इन questions तो बिना pen pencil के भी आप राम से cover कर सकते हो बस थोड़ी से practice करो दो तिन questions के राम से cover कर सकते हो यह जो पांच dot है पांच dot के opposite single dot हो जाएगा जो इस तरह का आपको star देखने को मिल रहा है इसके opposite यह उली figure हो जाएगी और जो इस तरह की figure देखने को मिल रही है इसके opposite में rectangle बॉला box हो जाएगा क्या इतना portion आपको white board में दिख रहा है बिल्कुल दिख रहा है अगर हम एक काम करते है option number a की बात करेंगे पांच dot is a single dot है नहीं है इस star के साथ यह वली figure है नहीं है तो option number a में opposite pair साथ में नहीं है वो figure बन सकती है option number b की बात करते हैं क्या 5 dot जो single dot है नहीं है क्या इस figure के option number b में भी opposite नहीं है c की बात करेंगे तो c में भी opposite नहीं है लेकिन अगर हम d figure की बात करते हैं d option में यह वली figure और यह वली figure एक साथ देखने को मिल रही है जब कि यह opposite will appear है तो opposite पे एक साथ में कैसे आ सकते हैं तो इसका मतलब यह वली figure बनी नहीं सकती है आपसे वही तो प वो भी आपके सामने स्कीन में दिया गया है अब कोशिन थोड़ सा चेंज कर दिया है अब आपको बोला गया है ऐसा क्यूब स्लेक्ट करो जो बन सकता है अब यह तक क्या पूछ रहा था जो नहीं बन सकता अब बोल रहा है ऑप्षिन में से एक ऐसा क्यूब है जो जो फॉल् यहां पर L हो जाएगा, K के अपोजिट यहां पर M हो जाएगा, बच गया T और U यह अपोजिट हो जाएगे, हाना? आप्शन नमबर A के तरफ अगर हम ध्यान देंगे, तो T और K एक साथ हैं, नहीं हैं, L और K, इसका मतलब आप्शन नमबर A ऐसा है, जाबर अपोजिट साथ में नहीं हैं, इसका मतलब आप्शन नमबर A वली फिगर बन सकती है, आपसे यह तो पूछता कि कौन सी फिगर बन सकती है, ऑप्शन नमबर A वली फिगर बन सकती है, वो करेट एंसर हो जाएगा, आपके तसलिक लिए हम सेकंड ऑप्शन में ट्राई कर लेते हैं, सेकंड ऑप्शन में आप देखोगे, M और K एक साथ दिया हुए हैं, जबकि वो अपोजिट हैं, साथ में नहीं आने चाही थे, ऑप्शन नमबर C की बात करेंगे, वहाँ पर T और U साथ में दिया हुए था, जिबकि वो साथ में नहीं आने चाहे थे, इसका मतलब ऑप्शन नमबर A वली फिगर ऐसी है, जो पॉसिबल थी बन सकती थी, आपको वहीं बताना था, तो उमीद करते हूँ, इस तरह की क जाएगा हमारा जो Instagram है, या Telegram है, टेलीग्राम का तो Link Description Box में मिल जाएगा, वहाँ पर जाके अब JK Latest Info के नाम से आए, वह साइट JK Latest Info डॉक्स के जाएगा, सब्सक्राइब आगे चलते नेक्स कुछन की बात करते कहा गया है अब इस कोशन से आपका एक और कंसेप्ट प्रियांबर क्लियर हो जाएगा वह कैसे वह को समझाता हूं जैसे यहां पर देखो आपके समने इस तरह से डाइस दिया हुआ है यहां पर नंबर क्या लिखा हुआ है वन फिर लिखा हुआ है फाइफ और फिर लिखा हुआ है थ्री और दूसरी डाइस की बात करेंगे वहां पर लिखा हुआ है वन फिर लिखा हुआ है तू और फिर लिखा हुआ है इस तरह से लिखा हुआ है आपको पूछा है आपको फिर आएगा five यहां पर one आएगा उसके बाद आएगा six उसके बाद आजएगा two इस तरह सबको समझ आ रहा होगा तो आपको समझ आ गया कि three के posit तो six आ जाएगा five के posit तो two आ जाएगा तो one के posit आ आप बिलोगे 1 आ जाएगा तो options आप देखो कि वहां पर तो 1 है यह नहीं तो correct answer क्या हो जाएगा अब यहां पर देखो कैसे cover करना है आपको the dice है dice में number होते है 1 2 3 4 5 6 5 के opposite 2 हो गया यह आपको concept clear है 3 के opposite 6 हो गया यह concept clear है बच गया था 1 1 के opposite 4 हो जाएगा तो आप बोलोगे 1 के opposite 4 आ जाएगा options में से 4 कहां पर है option number 1 में है तो आपको समझ आ रहा होगा मैं किस तरह concept यहां पर आपको बताने का try कर रहा था आपको वो concept यहां पर समझ आ गया होगा बागे चलते हैं आके next question की बात कर लेते हैं वो कैसे cover करना है next question की बात करते हैं यहां पर कहा गया है when the falling figure is folded जब जो figure जिसको fold करना start कर दोगे तो वन के opposite में क्या आ जाएगा यह तो simple सा question है इसमें किस्तर की problem आपको नहीं आ रही होगी आगे चलते हैं यहां पर कहा गया on the basis of the given to position of the single dice find the letter at the face अहां एक के opposite में कौन सा letter आ जाएगा आपको वो बताना था सेम कंसप्ट है कोई difficulty यहां पर आपको नहीं रहने वाले है एक के opposite में क्या आएगा अगर आप ध्यान से देखोगा डाइस के तरफ नंबर क्या दिया हुए ए बोला हुए फिर बी दिया हुए फिर सी दिया हुए दूसरे वाले के बात करेंगे आपको दिया हुए फिर सी दिया हुए फिर इदिया हुए पॉमन क्या है यहां पर भी सी कॉमन है यहां पर भी सो कॉमन है प्लॉक्वेश गुमना स्टार्ट कर हो जाएगा यहां पर किया हो था एक फरस्ट नंबर पर आता है इस थर्ड नंबर पर दी फॉर्ट नंबर पर इफाइव नंबर पर अगर हो सकता आप अगर अगर ऑप्शन में सी ना होता सिक्स नंबर पर आता है आप बोलते सी का बुझेट एफ हो जाएगा क्यों को इस तरीके से कुछ इंपॉर्ट कोशिंस हमने यहां पर कवर कर लिये हैं नेक्स पार्ट और अच्छे कोशिंस कवर करेंगे जहां पर दो डाइस नहीं कवर होंगे तीन तीन चार्ट डाइस बीक्स आएंगे वो कंस्प्टिव देखनेंगे और एक नए पैटर्न के कोशिंस भी देखनेंगे ताकि आपको हर तरह की कोशिंस से कवर हो जाए बागी किसी भी तरह का डाउट होगा जरूर्ट कमेंट सेक्शन में पूछेगा टेलिग्रम को ज जाएंट कर जाएंट कर लेना और साथ डाउट होगो तो जरूर्ट पूछना और वीडियो को शेयर जरूर्ट करना मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब देखले थाइंक्यू जाहें नित